This is Akanksha Singh, welcome you on YouTube channel WaytoJrf. आज हम डिस्कस करने वाले हैं research methodology पार्ट थ्री। इसमें हम कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करने वाले हैं जो पहले एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। तो जितने भी क्वेश्चन अभी अटेम्प्ट करने वाले हैं सारे क्वेश्चंस एग्जाम में पहले पूछे जा चुके हैं, तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। सो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, और अगर आप चैनल पर फर्स्ट टाइम हैं या अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। एंड टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहाँ से आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, आपको सारे पीडीएफ वहाँ पे मिल जाएंगे। सो फर्स्ट क्वेश्चन है, the most appropriate statistical test for analysing qualitative data. यहाँ पे बात किया गया है कि जब क्वालिटेटिव डेटा है, क्वालिटी, क्वालिटी वाला डेटा है जिसको हम काउंट नहीं कर सकते हैं, तो ऐसे डेटा को एनालाइज करने के लिए, ऐसे डेटा को एक कंक्लूजन निकालने के लिए हम कौन सा टेस्ट यूज़ करते हैं। जब डेटा होता है क्वालिटीज़ में, क्वालिटेटिव डेटा, या फिर जब डेटा हम बोल सकते हैं कि फ्रिक्वेंसीज़ में होता है, तब हम यूज़ करते हैं काई स्क्वायर टेस्ट। ठीक है, जब क्वालिटेटिव डेटा होता है या डेटा जब फ्रिक्वेंसीज़ में होता है, जब हमें या फिर फ्रिक्वेंसी में डेटा है उसको कंपेयर करना है, तो यहाँ पे जब हम जो टेस्ट यूज़ किया जाता है वो यूज़ किया जाता है काई स्क्वायर टेस्ट। अगर अब हम बात करें टी स्क्वायर टेस्ट की और जेड स्क्वायर टेस्ट की, तो दोनों टेस्ट सिमिलर हैं। इनमें जो एक मेन डिफरेंस है वो है सैंपल का। जब सैंपल साइज मोर देन फिफ्टी होता है तब हम यूज़ करते हैं t-test, अब जब लेस देन फिफ्टी होता है तब हम यूज़ करते हैं z-test. तो ये है क्या, mainly significant difference between the mean of two group but related in certain features. Like दो ग्रुप हैं, जैसे एक ग्रुप ये है वन, ये टू, इन दोनों, ये दोनों एक दूसरे से रिलेटेड हैं, कुछ फीचर्स इन दोनों के एक दूसरे से रिलेटेड हैं, बट इनका जो मीन आ रहा है ये दोनों का मीन दोनों का अलग-अलग है। तो इन दोनों के मीन में क्या सिग्निफिकेंट डिफरेंस आ रहा है, इसको चेक करने के लिए जो हम टेस्ट यूज़ करते हैं वो होते हैं t-test और z-test. अगर सैंपल साइज फिफ्टी से ज़्यादा है तो यूज होगा t-test, और सैंपल साइज अगर फिफ्टी से कम है तब यूज होगा z-test. एनोवा, एनोवा को हम बोलते हैं एनालिसिस ऑफ वेरिएंस, इसका शॉर्ट फॉर्म है एनोवा। और एनोवा मेनली यूज़ होता है जब जहाँ पे हमें दो मीन दिए हुई हैं उनको कंपेयर करना है, बट ये दोनों मीन्स जो हैं वो इंडिपेंडेंट ग्रुप्स हैं। इनमें जैसे ये मीन है एक, एक मीन एवरेज ये दिया है, बट इन दोनों में कोई रिलेशनशिप नहीं है। जब कोई रिलेशनशिप नहीं है तब हम यूज़ करते हैं इनोवा टेबल, और अगर दोनों में रिलेशनशिप है तब हम यूज़ करते हैं t test and Z test. Next question is, what is the purpose of report. जब भी कोई रिसर्च वर्क किया या थीसिस राइट किया, कुछ भी किया, उसके बाद हम एक रिपोर्ट बनाते हैं, तो रिपोर्ट का पर्पज़ क्या होता है? डिसिपेशन ऑफ नॉलेज, मीन्स जो भी हमने पूरा वर्क किया है उसमें जो मेन मेन पॉइंट्स हैं नॉलेज के, उनको मेन मेन पॉइंट्स को निकाल के राइट आउट करना, फिर जो भी हमने थ्योरी में यूज़ किया है उनको जनरल टर्म में एक्सप्लेन करना, और ऐसे उसको यूज़ करना कि ज़्यादा से ज़्यादा पब्लिक को पहुंच सके और पब्लिक जो है उसको ईजिली अंडरस्टूड कर सके। तो रिपोर्ट में, क्योंकि रिपोर्ट हम बनाते हैं वो कुछ शॉर्ट होती है, ठीक है। लाइक अगर हमने कोई रिसर्च किया, उसका पूरा थीसिस बना के तैयार किया, अब मोटा सा थीसिस कोई बैठ के पूरा नहीं पढ़ेगा, उसके लिए हमें प्रिपेयर करना होता है रिपोर्ट। और रिपोर्ट में चीज़ें बहुत इजी लैंग्वेज में और ज़्यादा, और क्या रिसेंट नॉलेज उसमें ऐड किया है, क्या इन्फॉर्मेशन ऐड किया है, और ऐसे नॉलेज या ऐसी इन्फॉर्मेशन उसके साथ में ऐसी लैंग्वेज यूज़ करते हैं जिसको लोग इजीली अंडरस्टैंड कर सकें। तो ये सब चीज़ें जो हैं रिपोर्ट में होनी चाहिए। Means dissipation of knowledge, broadcasting of generalization, widest use in public, all of these is the correct answer. Next question आता है f-test is used. F test हम कब यूज़ करते हैं? जब analysis of variance is needed, तब हम यूज़ करते हैं f-test. मीन्स यहाँ पे हम बात कर सकते हैं कि जो एनोवा वाली टेबल है, ANOVA table and f-test, ये दोनों ऑलमोस्ट सिमिलर हैं, ठीक है। दोनों में मीन को कंपेयर करते हैं, दोनों इंडिपेंडेंट होते हैं जहाँ इसमें, ठीक है। और जो f-test हम यूज़ करते हैं वहाँ पे इनमें जो भी मीन है, ठीक है, एक मीन ये है, एक मीन ये है, दोनों में हम चेक कर रहे हैं। तो जब हम f-test यूज़ करते हैं वहाँ पे हम देखते हैं कि दोनों मीन में रिलेशनशिप की वेरिएबिलिटी क्या है, कितना वेरिएबल हो रहा है, कितना चेंज हो रहा है, तो यहाँ पे हम यूज़ करते हैं f-test। जब दो या दो से अधिक ग्रुप होते हैं तो हम यहाँ पे t-test भी यूज़ करते हैं, z-test भी यूज़ करते हैं, वो डिपेंड करता है कि सैम्पल साइज क्या है। अगर हम f-test यूज़ करते हैं जहाँ पर, जहाँ पर analysis of variance is needed, जहाँ पे जो भी हमारे पास जो भी डेटा है, वेरिएंस है, उसको एनालाइज करना है कि उनके बीच में कितनी वेरिएबिलिटी आ रही है, उनके जो रिलेशन है एक दूसरे से वो कितना अलग-अलग है, कितना वेरिएट है, तो यहाँ पे यूज होता है f-test। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है द रिपोर्ट शुड मेंशन. अभी हमने बात की रिपोर्ट कैसी होनी चाहिए, अब रिपोर्ट में क्या-क्या होना चाहिए। वहाँ पे हमने बात की नॉलेज के बारे में, लैंग्वेज इजी होनी चाहिए, इजीली लोगों को समझ में आना चाहिए, रिसेंट नॉलेज है, ये तो हो गया जब हमने डेटा कलेक्ट किया। उसके बाद और रिपोर्ट में क्या होना चाहिए, तो क्या सैम्पलिंग मेथड हमने यूज़ किया कि जो भी हमने डेटा कलेक्ट किया है उसके लिए हमने एक सैम्पलिंग मेथड यूज़ किया, तो कौन सा सैम्पलिंग मेथड यूज़ किया है। देन आता है साइज़ ऑफ सैम्पल, सैम्पल का साइज़ क्या है। देन क्राइटेरिया ऑफ सिलेक्शन, जो सैम्पल हमने सेलेक्ट किया है वो कौन से क्राइटेरिया पे बेस्ड है, लाइक सिस्टमेटिक सैम्पलिंग है, रैंडम सैम्पलिंग है या कोटा सैम्पलिंग है, कैसा सैम्पलिंग, जो सैम्पल का जो टेक्निक है या क्राइटेरिया है, या इसके लिए कुछ स्पेसिफिक टर्म दिए थे या कोई स्पेसिफिक क्लासिफिकेशन था कि कैसे, मीन सिलेक्शन ऑफ जो भी सैम्पल का सिलेक्शन किया उसके लिए क्या क्राइटेरिया यूज़ किए गए हैं। तो all of this is the correct answer.
नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, the good research will always focus on. हमेशा हम बात करते हैं जो भी रिसर्च है या थीसिस वर्क है जो भी है, तो अच्छी रिसर्च हम कौन सी रिसर्च को अच्छी रिसर्च मानेंगे? अच्छी रिसर्च हम उसी रिसर्च को मानते हैं जिसमें जो ऑब्जेक्टिव्स एड्रेस किए गए हैं, जो ऑब्जेक्टिव्स दिए गए हैं वो कितने ब्रॉड हैं, कितने डीप हैं और वो कितने क्या-क्या टर्म्स वो कवर कर रहे हैं। तो सिंपल सी बात है, अच्छी रिसर्च हम वो मानते हैं और अच्छी रिसर्च हमेशा फोकस करती है कि रिसर्च ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं। अब कभी भी किसी भी रिसर्च में आपने ये तो नहीं दिया देखा होगा कि रिस्पोंडेंट के नाम और एड्रेस भी रिसर्च में लिख के दिया है कि हमने 50 रिस्पोंडेंट कलेक्ट किए और 50 रिस्पोंडेंट के एड्रेस ये है, नेम ये है, तो ये कोई मीनिंग नहीं है। रिजल्ट दैट मे इररिलेवेंट, अब रिजल्ट जब इररिलेवेंट होगा तो रिसर्च का कोई मतलब ही नहीं है। हम रिसर्च इसीलिए तो कर रहे हैं कि जो हमारा टॉपिक है उससे रिजल्ट जो आ रहे हैं वो कितना रेलिवेंट हैं, कितना अफेक्ट कर रहे हैं। तो मेनली जो गुड रिसर्च है वो फोकस करती है ऑब्जेक्टिव्स पे। जितने अच्छे ऑब्जेक्टिव्स होंगे उतनी ज़्यादा डीप रिसर्च होगी, उतना ही हम रिसर्च को मानते हैं, अच्छा मानते हैं। तो B option is the correct answer. Next question आता है match the following. List 1 को लिस्ट 2 से मैच करना है, figures, aims, main text and data, इसको मैच करना है लिस्ट सेकंड से। हम फिगर्स, हमने, हम फिगर्स किसको बोल सकते हैं? जो भी हमने डेटा कलेक्ट किया उसमें जो टर्म्स हमने यूज़ किए उनको हम फिगर्स बोल सकते हैं। तो figures are related to result of data. उसके बाद एम क्या है? हमारा मेन एम यही है कि रिपोर्ट कैसी होनी चाहिए, रिपोर्ट में क्या-क्या कंटेंट होना चाहिए। तो एम्स मीन्स रिपोर्ट में क्या-क्या कंटेंट है। मेन टेक्स्ट, मेन टेक्स्ट में मीन्स इंट्रोडक्शन, जो हमारा मेन टेक्स्ट है, कोई भी हम रिसर्च लिख रहे हैं, रिसर्च पेपर लिख रहे हैं, आर्टिकल लिख रहे हैं, कुछ भी लिख रहे हैं, तो हम मेन टेक्स्ट में क्या देते हैं? मेन टेक्स्ट में हम यही तो देते हैं इंट्रोडक्शन क्या होगा, उसकी लेआउट कैसी होगी, हम कैसे रिसर्च स्टार्ट करेंगे, उसका एंड कैसे करेंगे। तो मेन टेक्स्ट मीन्स लेआउट होता है। डेटा इज टेक्निकल रिपोर्ट. तो जो ऑप्शन ए है वो करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, what is the correct sequence of conducting a research project. अगर हम किसी रिसर्च प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं तो उसका करेक्ट सीक्वेंस क्या है? क्योंकि रिसर्च क्या है, एक सिस्टमेटिक वे में काम को करना, in scientific way means scientifically and systematic way में जो भी हम काम कर रहे हैं उसको रिसर्च बोलते हैं। ठीक है, तो उसका एक स-, क्या सीक्वेंस क्या होगा? ऑप्शन है formulation of thesis, review of literature, identification of problem, conclusion and generalisation. Simple सी बात है, रिसर्च हम कब करते हैं? जब हमारे पास कोई प्रॉब्लम होगी, कोई टॉपिक होगा, उससे उसी पे बेस होगा, तभी तो हम रिसर्च करते हैं। तो सबसे पहले आ जाएगा आइडेंटिफिकेशन ऑफ प्रॉब्लम। अब जब हमारे पास प्रॉब्लम आ गई है तब उससे रिलेटेड हम इंफॉर्मेशन कलेक्ट करेंगे। और रिसर्च में हम इंफॉर्मेशन कहाँ से कलेक्ट करते हैं, या तो हम उसके तो उसके लिए हम करते हैं रिव्यू ऑफ लिटरेचर। मीन्स पहले लोगों ने उस पर जो काम किया है तो उन्होंने क्या कंक्लूजन कंक्लूजन्स दिए हैं, तो वो हम रिव्यू ऑफ लिटरेचर करेंगे। जब हमारे पास सफिशिएंट नॉलेज आ गया, एक बेसिक सा मीन्स आइडिया आ गया कि इन लोगों ने कौन-कौन से टॉपिक पे काम किया था और हमें कौन से टॉपिक पे काम करना है, तो यहाँ से हमें एक बेसिक इन्फॉर्मेशन मिल गई। जब हमारे पास बेसिक इन्फॉर्मेशन हो गई तब हम बनाएंगे हाइपोथेसिस, एक null hypothesis and alternate hypothesis. तब हम जब नल हाइपोथेसिस बनाएंगे उसके बाद हम स्टार्ट करेंगे data collection and data interpretation, result, सब कुछ। फिर आता है कंक्लूजन एंड जनरलाइजेशन। सो जो करेक्ट सीक्वेंस है वो ये है, ऑप्शन नंबर ए सही है। पहले identification of problem, then review of literature, उसके बाद hypothesis formulation, then conclusion and generalisation. Next question आता है, choose the correct sequence in writing a research proposal. जब हम कोई रिसर्च प्रपोजल लिखते हैं, हम एक मीन्स बेसिक सा एक लेआउट बनाते हैं रिसर्च का कि हमको रिसर्च करना है और हम उस कैसे करना है, उसके मेन Methodology क्या है, उसके स्टेप्स क्या हैं, हमें कैसे करना है, तो वो सब पूरा एक प्रपोजल बना के देना पड़ता है रिसर्च स्टार्ट करने से पहले। तो वो जब हम प्रपोजल बनाते हैं तो उसमें हम क्या-क्या लिखते हैं और उसका सीक्वेंस क्या है वो हमको बताना है। तो सीक्वेंस में क्या है, review of literature, introduction, bibliography, objectives, methodology and analysis of data. अब हमको बनाना है रिसर्च प्रपोजल। जो भी हमारा टॉपिक है, तो अब टॉपिक के बारे में अब जो भी हमें रिसर्च प्रपोजल बना के हम दे रहे हैं अपने गाइड को या एडवाइज़र को जो भी, तो उसको टॉपिक के बारे में अगर कुछ नहीं पता है तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम इंट्रोडक्शन देंगे। जब इंट्रोडक्शन देंगे, और अभी हमने लास्ट में डिस्कस किया कि हमारा जो भी रिसर्च है उसका मेन फोकस क्या होता है, ऑब्जेक्टिव। तो इंट्रोडक्शन के बाद हम देंगे ऑब्जेक्टिव्स। ऑब्जेक्टिव्स कितने डीप हैं, कितना टर्म्स में कितना एरिया कवर कर रहे हैं, क्या है। तो पहले इंट्रोडक्शन, देन आता है ऑब्जेक्टिव। अब हमारे पास ऑब्जेक्टिव आ गया तो उससे रिलेटेड हम कुछ इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करेंगे। और इन्फॉर्मेशन कहाँ से कलेक्ट करते हैं, रिव्यू ऑफ लिटरेचर। अब हमने रिव्यू भी कर लिया, उसके बाद हम बताएंगे Methodology कि हमें कैसे करना है रिसर्च, हम क्या करेंगे उसमें। देन आता है एनालिसिस ऑफ डेटा, क्योंकि मेथड के बाद हम डेटा कलेक्ट, कलेक्ट करेंगे, उसको एनालाइज करेंगे। देन आता है बिब्लियोग्राफी। ये तो है हमारा रिसर्च प्रपोजल, ठीक है। तो सीक्वेंस क्या आएगा, ऑप्शन नंबर ए सही है। सबसे पहले introduction, then objectives, then review of literature, then आता है methodology, then analysis of data and bibliography. एक टर्म, एक टर्म और है, वो है अपेंडिसीज। ठीक है, जो हम अपने जो भी रिसर्च प्रपोजल बना रहे हैं या थीसिस लिखते हैं उसमें हम ऐड करते हैं अपेंडिसीज। तो ये क्वेश्चन में पूछा गया था कि जो अपेंडिसीज हैं ये, इनको हम कहाँ पे ऐड करते हैं, स्टार्टिंग में, मिड में, या जो रिसर्च डेटा, डेटा है डेटा की टेबल के साथ, या बिल्कुल लास्ट में। तो ये आपको बताना है कि जो अपेंडिसीज होती हैं रिसर्च में, थीसिस में, उसको हम कहाँ पे ऐड करते हैं, उनको कहाँ पे हम लगाते हैं। ये आपके लिए क्वेश्चन है, आपको इसका आंसर देना है कमेंट सेक्शन में। एंड वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, और अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। एंड कमेंट में आप जल्दी जल्दी आंसर बताइए कि आंसर क्या है, जो अपेंडिसीज है उसको हम कहाँ पे ऐड करते हैं, स्टार्टिंग में, मिड में, डेटा टेबल के साथ या फिर लास्ट में। जल्दी ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए wish you all the very best, good luck, bye bye.